गुजरात राज्य में कोरोना संक्रमवण पर नियंतरन पाने के लिए राज्य सरकार की और से हर जिले में RTPCI टेस्टिंग लैब शुरू करने की मुहिम चलाई गई है उसी तरह नर्मदा जिले में भी RTPCI टेस्टिंग लैब की शुरूआत हो गई है राथ विप्रा के आरुवेदी कॉलेज में जहां पर कोवीड अस्पताल अभी चल रहा है वहां पर RTPCI टेस्टिंग लैब शुरू कर दिया गया है अगर कल की बात करें तो कल 118 सेंपल की यहां पर रिपोर्टिंग की गए थी और प्रती दिन 200 सेंपल की जाच तक की इसमें टार्गेट रखा गया है अब तक नर्मदा जिले से जो सेंपल कले किये जा रहे थे उसे बरोदा शहर के गोतरी या फिर SSJ अस्पताल में टेस्टिंग हेतु लाया जाता रहा था अगर जादा केस आ रहे थे तो जादा टेस्टिंग और जादा सेंपल इखटा हो रहे थे तो आमदाबाद भी बेजा जा रहा था जिसको लेकर मरीजों को तीन से चार दिन का वेट करना पर रहा था पर अब राज पिपड़ा में ही आटी पीसिया टेस्टिंग लैब शुरू हो जाने के चलते 24 गंटे में मरीजों को कोरोना की जाज की रिपोर्ट दी जा रही है अर्बदा जिन नामा COVID-19 अउस्पिटल खाते चाले छे आज की पंदर वीज दीवस पहला अपना पास एक आटी पीसिया लेब माटे कोई अप्रूवल ना थी परन्तु हमारे कलेक्टर साहिब और बद्दा ने उपर थी जान करी और ताथकाली के धोरा ने यहमने आटी पीसिया लेब वोटली ने अप्रूवल ली दी अने पंदर दीवस मां हमें वद्दी साधन सामगरी सांथे आज आज हमें गर्वती कई सके चे कि हमारी आटी पीसिया लेब फंक्शनिंग थाई गई लिए छे अने एक दीवस मां चोईस का लगना अंदर हमें रिपोर्टिंग आपी सकी है अत्यार सुधी अपने आएक वरस्ती अपन कोराना चला भी एछे अने वद्धा सेंपल वद्धी जग्याती फिल्ड में थी आभी ने भिगवा करीने अने अपने SSG होस्पिटल वरोद्रा अने कोत्री होस्पिटल वरोद्रा खाते मुकलवा मां आवता था अमुक्ताइम वद्धरे सेंपल होए तो बीजे मेडिकल कॉलेज अमदाबात अपन भूपलेला चे अने अत्यारे कोराना केस वद्धाना होना लिदे अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान BRG News आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही BRG News की मोबाइल एप Google Play Store और App Store से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें